Hello friends, welcome back to my channel. हम डिस्कस कर रहे हैं direct indirect speech और आज का हमारा टॉपिक रहेगा interrogative sentences. तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। Interrogative sentences दो प्रकार के होते हैं, यस या नो टाइप और डब्ल्यू एच टाइप। यस या नो टाइप sentences हम लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो उसकी लिंक कमेंट बॉक्स में मौजूद है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक होगा डब्ल्यू एच टाइप sentences, यानी अगर हम interrogative sentences W H type हैं तो हम उन्हें कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि डब्ल्यू एच टाइप sentences क्या होते हैं। जो डब्ल्यू एच टाइप sentences होते हैं वो किसी क्वेश्चन वर्ड से शुरू करते हैं। वो क्वेश्चन वर्ड कुछ भी हो सकता है, जैसे कि हु या फिर what, which, why, where, when, how. ये हमारे क्वेश्चन वर्ड हैं और डब्ल्यू एच टाइप जो sentences होते हैं वो इन्हीं क्वेश्चन वर्ड से शुरू होते हैं। इनको बनाने का नियम क्या है? सबसे पहला रूल ये है कि इसमें सेड हो या सेड टू हो, चेंज हो जाएगा आस्क में। रूल नंबर टू है डब्ल्यू एच टाइप interrogative में कोई भी कंजक्शन नहीं लगता, बल्कि जो क्वेश्चन वर्ड होता है उसको ही एज अ कंजक्शन प्रयोग किया जाता है, यानी उसको ही हम कंजक्शन मान लेते हैं। रूल नंबर थ्री है क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद हम सब्जेक्ट लिखते हैं, सब्जेक्ट के बाद हम हेल्पिंग वर्ब रखेंगे और हेल्पिंग वर्ब के बाद हम मेन वर्ब रखेंगे। उसके बाद जो हमारे एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं उन्हें रख दिए जाते हैं। इसको आप एग्जाम्पल के ज़रिए बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए देखते हैं examples. एग्जाम्पल नंबर वन लिखा है, he said to me where are you going today. तो आप देख सकते हैं जो हमारी रिपोर्टेड स्पीच है वो किससे शुरू हो रही है, किसी क्वेश्चन वर्ड से शुरू हो रही है ना। और वे ये क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या लिखा है, वेयर, यानी ये हमारा डब्ल्यू एच टाइप interrogative है। इसमें सेड टू को किसमें चेंज करेंगे, आस्क में चेंज करेंगे। ही आस्क्ड मी। अब आपको ये क्वेश्चन वर्ड दिखाई दे रहा है ना, इसमें कोई भी कंजक्शन हम नहीं लगाएंगे, बल्कि जो क्वेश्चन वर्ड है उसको ही लिखेंगे। वेयर लिखा है तो हम लिखेंगे वेयर। उसके बाद नंबर एक पर यानी क्वेश्चन वर्ड के तुरंत बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, यू। यू कौन से पर्सन का प्रोनाउन है, सेकंड पर्सन का। किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट हमारे लिखा है मी। अगर यू हमारा सब्जेक्टिव केस है तो मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, मी का सब्जेक्टिव केस होता है आई, इसलिए हम लिखेंगे आई। यानी नंबर एक पे हमने लिखा है सब्जेक्ट। नंबर दो पे हम लिखेंगे हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब हमारी क्या दी गई है, आर। इस एम या आर किस में चेंज हो जाता है, वॉज या वर में। आई के साथ क्या लगता है, वॉज लगता है, इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पे वॉज।
गोइंग को गोइंग लिख देंगे। टुडे चेंज हो जाएगा दैट डे में। ये निकटता बताने वाला शब्द है ना, निकटता बताने वाले शब्द बदल जाते हैं दूरी बताने वाले शब्दों में। लास्ट में लगा लेंगे हम लोग full stop. Sentence number two देखते हैं। She said to him why did you call him yesterday. तो आप देख सकते हैं सेंटेंस किससे शुरू हो रहा है, डब्ल्यू एच टाइप इंट्रोगेटिव से, यानी कि हमारा ये क्वेश्चन वर्ड से शुरू हो रहा है। इसको ही बनाने का तरीका सेम वैसा ही रहेगा। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद सेड टू को चेंज करेंगे आस्क्ड में, जो ऑब्जेक्ट है उसको लिख लिया जाएगा। अब हम इन्वर्टेड कॉमा को हटाएंगे और कोई भी कंजक्शन नहीं लगाएंगे, बल्कि जो क्वेश्चन वर्ड है उसको ही कंजक्शन की तरह रख लेंगे, यानी वाई लिखेंगे। उसके बाद नंबर एक पे हमें लिखना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट लिखा है यू, यू बदलेगा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, हिम। अगर यू हमारा सब्जेक्टिव केस है तो हिम का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, हिम का सब्जेक्टिव केस होता है ही, इसलिए हमने लिख लिया ही। नंबर दो पे लिखी जाएगी हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब हमारी क्या लिखी है, डिड। डिड बदल जाता है हैड के साथ थर्ड फॉर्म में, तो पहले हम लिख लेंगे हैड। फिर जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लिखी जाएगी। वर्ब हमारी है कॉल, कॉल की थर्ड फॉर्म होती है कॉल्ड। फिर हम लिख लेंगे जो अपना ऑब्जेक्ट है उसको लिखेंगे और यस्टरडे बदल जाता है द प्रीवियस डे में, तो लिख लेंगे the previous day, previous day और लास्ट में लगा लेंगे full stop. Example number three देखते हैं। I said to him when do you help me. तो आप देख सकते हैं हमारे क्वेश्चन वर्ड से शुरू हो रहा है व्हेन से, इसका मतलब ये हमारा डब्ल्यू एच टाइप इंट्रोगेटिव है। आई को आई रहने देंगे, सेड टू को बदल देंगे आस्क में, हिम लिखेंगे, कोई भी कंजक्शन हम नहीं लगाएंगे बल्कि जो क्वेश्चन वर्ड है उसको ही लिखेंगे। क्वेश्चन वर्ड हमारे क्या लिखा है, व्हेन है, तो हम लिख लेंगे व्हेन। ध्यान रखिए जब भी हमारा सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा होगा यानी डू या डस दिया होगा तो हमें ये देखना है कि सेंटेंस में कहीं नॉट आया है कि नहीं आया है। अगर नॉट नहीं आया है तो जो डू या डस जो भी होगा उसे हम हटा देंगे। जो हमारा पहले तो जो सब्जेक्ट है वो लिख लेंगे। सब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, यू लिखा है ना, यू बदलेगा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट हमारा हिम है, हिम का सब्जेक्टिव केस हो जाता है ही। अब हम हेल्पिंग वर्ब पे आएंगे, देख लेंगे कहीं नॉट आया है, नहीं आया है। जब नॉट नहीं आएगा तो डू या डस जो भी होगा उसे हम हटा देंगे। जो वर्ब होगी उसकी हम सेकेंड फॉर्म लगाएंगे। हेल्प की सेकेंड फॉर्म क्या होती है, हेल्प्ड होती है। अब ये क्या लिखा है, मी। मी कौन से पर्सन का प्रोनाउन है, फर्स्ट पर्सन का। किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट क्या लिखा है, आई लिखा है, और आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, मी ही होता है, इसलिए ये चेंज नहीं होगा।
देखिए जो हमारे direct से हम इनडायरेक्ट बनाते हैं ना तो सेंटेंस जो बन जाता है ना, ये असर्टिव बन जाता है। इसीलिए क्या होता है, जब हम लोग इसमें डू या डस देखेंगे, अगर नॉट नहीं होगा तो फिर डू या डस को हम हटा देंगे, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का जो असर्टिव सेंटेंस होता है, यानी कि जो अफर्मेटिव होता है, उसमें कहीं पर भी डिड का प्रयोग नहीं होता है ना। डिड नॉट तब तो तब लगेगा जब सेंटेंस नेगेटिव होगा, अफर्मेटिव में तो ऐसा नहीं होता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगाएंगे और डू या डस को हम हटा देंगे। उसके बाद देखेंगे sentence number four. Sentence number four लिखा है she said to you why do you not teach me. तो she said to बदल जाएगा आस्क में, यू जो क्वेश्चन वर्ड है उसको लिख लेंगे, वाई है तो लिखेंगे वाई को। अब नंबर एक पे क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट में क्या लिखा है, यू लिखा है, यू बदलेगा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट भी यू था तो यहाँ पर हो जाएगा यू। अभी देखिए डू आया लेकिन नॉट भी आया, इसका मतलब डिड नॉट में बदल जाएगा। पास्ट इंडेफिनिट में नेगेटिव कैसे बनता है, डिड नॉट ही तो लगता है, इसलिए डिड नॉट लग गया। अब जो हमारी वर्ब है उसकी फर्स्ट फॉर्म ही लिखी जाएगी, क्योंकि डिड तो पहले ही हमने चेंज कर दिया है। अब मी हमारे कौन से पर्सन का प्रोनाउन है, फर्स्ट पर्सन का। कौन सा केस है, ऑब्जेक्टिव केस है, किसके अकॉर्डिंग बदलेगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, शी लिखा है, तो शी का हम ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे। शी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हर होता है। लास्ट में लगा लेंगे फुल स्टॉप। तो ये थी हमारी आज की क्लास। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको आज की मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए और साथ ही साथ कमेंट एंड शेयर करना भी ना भूलिए। Thank you so much.